हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने स्मार्टफोन के सभी ऐप्स SD card में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, वो भी बिना किसी झंझट के। क्योंकि कभी-कभी होता क्या है कि आपके पास इंटरनेट नहीं होता है, आपको किसी ऐप की ज़रूरत पड़ती है तो आपको उसे डाउनलोड करना पड़ता है। तो उसके लिए आपको जो है, अगर आप SD card में सेव कर लेंगे अपने सभी ज़रूरत के ऐप्स, तो वहाँ से जाके आप सिंपली इंस्टॉल कर सकते हैं बिना इंटरनेट के। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं।
उसके लिए दोस्तों Description में एक लिंक दे रखी है ऐप की, उसे इंस्टॉल कर लेना है। 1.2 MB का अप्रॉक्स ये छोटा सा ऐप मिल जाता है, उसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद सिंपली ये कुछ इस तरीके से ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद आप जिन भी ऐप्स को SD card में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उनको यहाँ पे आप कुछ ऐसे सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे एक डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाता है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे होगा क्या कि अगर आपका जो SD card है वो अगर वहाँ पे मौजूद है आपके फ़ोन में, तो वहाँ पे आपको SD card का भी ऑप्शन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपके फ़ोन में, जैसे कि मेरे फ़ोन में अभी SD card available नहीं है, तो यहाँ पे केवल हमें एक ही ऑप्शन मिल रहा है, वो भी इंटरनल स्टोरेज का। वहीं पे ये जो ऐप्स हैं वो सेव हुए जा रहे हैं। तो कुछ इस तरीके से आप जो है अपने ऐप्स को इंटरनल स्टोरेज या फिर SD card में सेव कर सकते हैं।